नमस्कार बच्चों इस वीडियो में हम 8 ग्रेड अभ्यास पुस्ति का कक्षा आठवी, विशे, हिंदी, पार्ट एक, वर्दे का संपूर हल देखेंगे तो चेनल को सब्सक्राइब वो वीडियो को लाइक वो अधिक से अधिक सेयर करें तो आई ये शुरू करते हैं अतिलग उत्तरी प्रिष्णे, प्रिष्णे एक, कवी सोतंत्रा का मंत्र कहां भने की बात कहे रहा है उत्तर कवी सोतंत्रा का मंत्र भारत में भने की बात कहे रहा है प्रिष्णे दो, बिद्धा की देवी किसे कहा जाता है, बच्चों उत्तर, मा सरस्वस्ती को विद्ध की देवी कहा जाता है प्रिश्ण तीन, नव, नव, नव से कभी का क्या आसा है उत्तर, नव, नव से कभी का आसा है कि सभी प्राडी नए भाराद वर्ष की रचना करे और उन्हें इस निमाण में सभी नए साधन प्राप्त हो लगूतर प्रिष्ण चार निम्रिकित पक्तियों का भाव स्पष्ट कीजिए काट अंध उरके बंदन इस्तर बहाजननी जोती मर निरजर कलू से भेद तम हर प्रकास भर जग मग जग कर दे लगूतर हेमा मनुष्चि मात्र के हिरदय में जो अज्यान के वंदन इस्तर है उन्हें कार दे और उनके हिरदयों में ग्यान की योती रूपी जरना भर धां भर दे मन के विकारों को दूर कर दे, अज्ञान के अंधिकार को मिटा दे, ज्ञान का प्रिकास भर दे, संपूर जगत जगा अमगा दे प्रिश्ण पांच नौजात सिसु के चराण कमल के समान सुन्दर है, वाक्य में उपमें, उपमान, सधरान धर्म, एबंबाचन सब्द छाड़ कर लिखिये उत्तर उपमें, चराण, उपमान, कमल, सधरान धर्म, सुन्दर, वाचक सब्द, समान, प्रिश्ण छे अज्यान के तीन प्रियावाची सब्द लिखकर उन्हे वाक्यों में प्रियोग कीजिए उत्तर अकास, गगन, नभ, आसमान, गगन, छेती, जिमें, धर्ती, और गगन, मिलते, प्रितित होते हैं नभ, नभ में पक्ची उरते हैं, आसमान, पतंगे आसमान में उरती हैं, दिर्ग उत्तर ये पिश्ण शाथ, आप मा सरस्वती से अपने रष्ट के लिए बर्दान में क्या क्या मांगना चाहेंगे उत्तर, संपूर भारत बर्ष में सतंत्रता की नई भावना का अमर मंत्र भर जाएं प्रत्य बक्ती का हिर्दे से अज्ञान का अंत्कार दूर हो जाएं, तथा सरवग्य ज्ञान की जोती का जहरना बहने लगे मन के विकार दूर हो जाए थथा समस्त संसार ज्यान के प्रकास से जगमगा उठे मुल्यांगन एक अतिलग उत्तरी प्रिश्णी प्रिश्णी आठ वर्दे कविता में बीड़ा वादिनी किसे कहा गया उत्तर वर्दे कभिता में बीड़ा वादनी मा सरस्वती को कहा गया दिर्ग उत्तरी प्रिश्ण नो उपमा अलंकार किसे कहते हैं लिखिये उत्तर जहां एक बस्तु की दुसरी बस्तु से तुल्ला की जाती है वहां उपमा अलंकार होता है दो बस्तों में रूप गूड आधी के अधार पर समता या तुलना की जाती है दिर्गुत्तरी प्रिश्टने प्रिश्टन दस बर्दे कविता में कभी प्रकृति की किनकी बस्तों में ना ये रूप देखना चाहा रहा है विस्तर पुर्वक लिखिए उत्तर बर्दे कविता में कभी ने प्रकृति की बस्तों का चितन तन चितर नए रूप में कहा किया जाता है बेज हाते हैं कि प्रकृति में कोई भी बस्तों अपने पुराने सुरूप में ना बनी रहे बेज हाते हैं कि वहां मदूरता हो भाबुकता हो सज्जिपता हो प्रकती प्रतेक बदले हुए सोरुप में प्रेम और सुन्दर का उपदेश देती है बच्चों इसको अधिक से अधिक सब्सक्राइब कीजिए और लाइक अधिक से अधिक से एर कीजिए